अब दिसी शुबब में नावे बैगे दे नियो वीडियो और इस वीडियो में ACL के बारे में पढ़ना आ लें तब ACL से मतलब यह होता है Access Control List यानि कि जो है आप access कर सकते है कि किस जो user को है किस ता एकका आपको access देना है तो miyai gena मैं थके MY ने बना रका है एकका नमे सब्स्क nombreux ऑर एककना में नताशा पड़ना है न और यह बना आव इसवेंद्गों डोनों का पहले हम सब्सक्रामीया इस डना किया है आपelे हमसे लागां यह एक फाइल एक आप लिखना है सेर्थ तो सेट करने काम में आता है तो स्वाइट एक्स वाइज एक्स वाइज नाम की फाइल क्रेट किये उसके बाद में हम इसको देखिंगे इसके पाद एक्स वाइज यसके पाद इसके पांगे पी 흰ूट के लिए और तो के तीन टाइप के लोह पाद है यूजर फंग यूरोब के पास to सब टाइप की होती है अब यूजर से मतलब हम और ठीक का अब रहने की जिस नाम का आपने बनाया उसका ओर्नर और सुन्हा है तो तो कि दीन रहता है तो दीनके पास डुकिक की पर्मिशन और रहता है उसलिदी ग्रूरर होता है या फिर अपनी है तो फिर आपके अजयों ब्र्ण या सब आप जिस user का दे रहे वो user नहीं, तो other के लिए अलक टाइप की permission मनती है, तो वाइस यहाँ पर देगी हम permission देते हैं किसके लिए, यह देखी F, यह ABC की file है, XYZ की file है, तो सरा के लिए permission देते हैं कि वो देख सके इस file को, सके हैं तो स्टोने नहीं की उसको रुपन कर सके शरर के लिए हम पर्मिशन देंगे कि उसको राइट भी कर सकें लेकिन नताशा के लिह अंधर हम का कि कि रेखर पर्मिशन के लगता है lecture और हम कर सकती है छोई भी कर सकती है लिए अपने परमिशन कर सकती है right है अब हम देखते है getfaclxychat तो गाईस देखी कि यहाँ पर आ चुका है सारा के लिए read and write आ गया है ना read and write सारा के लिए यानि कि read write ये कर सकती है इसको जो है permission हमने read write की दे दिये अब गाईस हम करते है permission set अगली user के लिए यानि कि नताशा के लिए नताशा को जो हम देंगे वो यह देंगे कि उसको हम किसी बीड आई प्रमिशन नहीं देंगे उसको बोलेंगे हमकी आप एरो की से जो है आप repeat command वापस से ला सकते हैं जो पहले अपने command लगाई थी अपके रोके लगाते जाएए उसको जो है आती जाएगी लेकिन इसको पूरा ही करके दिखाते हूँ आपको ताकि आपको समय में करके रहा हूं सैट एएफए हOOD है ईफ Ben यू कि जसके बाद में आपको लिखना एक जूजय का निम नता शा आसक्ट वापस से सोरी का इजसету हां नताशा अब है इस मेर्डॉपर्मिशन को चीप तो तीन हो डॉट यानने कि इस लिखता R dot dot और R dash dash और जो मुझे किसी बचाइब की परमिशन नहीं देनी है तो मैं लिखाऊ डश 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 अगर गाइस आपको रीड और एक्जिट की देनी है तो तो इस सारी चीजे होती है ठीक है ना तो कईस यह कुछ परमिशन में किसी टाइब की परमिशन सेट नहीं है और जो फाइल जो में परमिशन दरोग दरोग XYZ के लिए तो अब इसका हम देख सकते है गाइट FACL XYZ के लिए अबने क्या किया है यह देखिए गाइस आ गया है कि नताशा आपके पास कुछ भी परमिशन नहीं है ट्री डेश लग रहे तो गाइस यह होता है इस है जिस में आप परमिशन सेट कर सकते है किस यूजर के लिए वो किस टाइब की फाइल एकसिस करेंगा और किस टाइब क्यू नहीं करें तो उसी दो मेतना है, THANKS FOR WATCHING And keep watchING MY VIDEOS